तीरे तूम्हे दोखा हो गया विश्वास के आने से च्छे आध मीवरगए परसाथ के खाने से समझ समझ के रहना अज खोटा नहीं है तीरे तूम्हे भी धोके बाजों का टोटा नहीं है नए आधमे के हाथ का परसाथ मतकाऊ बिगडी ओलाद माबाप के लिए आपत हो रही है माबाप काम करते ओलाद सो रही है वो बच्चा के सुदरे का नो बजे तक सो रहा है बिस्तर से उठाने ही चाही कोरो रहा है करमीन से कुल की समर्याद बिगड़ जाती है जादा लाड प्यार से भी ओलाद बिगड़ जाती है बिगड़ी ओलाद सुधारने की मसीन 11,000 रुपे में आएगी ओलाद को सुधार के मसीन को बेचो गे, 1,5 रुपे में बिगड़ जाएगी देखो जमाना बिगड़ गया माथे पे तलक लगा के महराज हो گیا शराब छोड़ने की केदी तो नराज हो गया चाही बात केने में आल हो गया काले रंग का महराज गुस्से में लाल हो गया पंदी जी का लड़का किंगा नाता है चड़ी नी पेंता नंगा नाता है कोई घर जवाई तो नहीं है घर जवाई की बात सुना रहो गर का बेदर किसे कहना न चाहिए मर्द को सतुराल में रहना न चाहिए सतुराल का सारा ही काम करना पड़ेगा बेहनोई होके साले से भी डरना पड़ेगा लाचार बन रहना पड़े कैसा गय को दम नहीं गर जवाई की जद होती गधे से कम नहीं कोई घर जवाई तो नहीं है जादा दिन कवारा रेना खोटा नहीं है शादी के बाद उल्जनों का टोटा नहीं है पुराने स्यादी सुदा से बूसलो कितने आपत हो रही है कहने में नहीं आती आत्मा ही रो रही है जमाना खराब मेंगाई बहुत हो रही है दो रत वालों की तो आज गल मौत तो रही है हाजी कुछ खबर रहती नहीं नीदा जाने के बाद माबाप लगते हैं बूरे स्यादी हो जाने के बाद ये ससुराल वालों को रबडी खिला रहा गर वालों को लखडी दिखा रहा जमाना यहां तक खराब आरहा बाप को पूस्ता नहीं ससुराल जारा सासु की सेवा करना बहु के लिए अच्छी बात है बहु भी एक दिन सास बनेगी सच्छी बात है पानी क्या चानेगी आटा चानती नहीं है खुद में अकल नहीं सासु की मानती नहीं है शादी करके लाए तभी से आपत हो रही है सासू काम करती बहु सो रही है सासू भी खराब है सासू भी बहु को बेटी की तरह समझना जानती नहीं है डाकन की तरह खाऊ खाऊ करती है शुपानती नहीं है तो का दोए ना जाड़ो दे वो गरी पक्का बासी है जिस गर में औरते रोज नीन आये वो गरी सब्ते अनासी है ये बात गर्भे जाके नहीं केने की मैं भी नहीं केता हूं यह अगड़ा हो जाता था